प्यारे बच्चों नमस्कार, आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा आठ सामाजिक विज्ञान इतिहास के अंदर पाठ दो सिख गुरु की परंपरा के कार्यपत्रक हल करने वाले हैं। तो जो बच्चे चैनल पर नए हैं या जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर ले और अपने साथियों को शेयर जरूर कर दें। कार्यपत्रक एक में है गुरु नानक देव जी का जन्म कब और कहाँ हुआ। गुरु नानक देव जी की कोई पांच शिक्षाएं लिखो। तो गुरु नानक देव जी का जन्म चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में पंजाब के तलवंडी नामक स्थान पर हुआ। और शिक्षाएं क्या है? हम सब ईश्वर के संतान हैं, जातीय भेदभाव से दूर रहना चाहिए, प्रेम से रहना चाहिए, जप करना चाहिए, कीर्तन करना चाहिए। सिखों के कितने गुरु थे, उनमें से कितने पांच के चित्र चिपकाएं। तो सिखों के दस गुरु थे और पांच के चित्र आपको चिपकाने हैं। मंजी प्रथा क्या थी और इसकी क्या उपयोगिता थी, इसके बाद में आगे पूछा है मंजी प्रथा क्या थी। तो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है शिष्य मंजी पर बैठकर लोगों को गुरुओं का संदेश सुनाया करते थे, इसलिए इस प्रथा का नाम मंजी पड़ा। समाज सुधार के योगदान में इसकी विशेष उपयोगिता है। आगे प्रश्न नंबर चार, गुरु गोविंद सिंह जी के जीवन से जुड़ी पांच महत्वपूर्ण घटनाओं का वर्णन अपने शब्दों में करें। तो गुरु गोविंद गुरु हरगोविंद की शहादत की घटना महत्वपूर्ण है। गुरु हरगोविंद ने सिखों पर लगाए गए जुर्माने को भरने से मना कर दिया था, इसलिए इन्हें ग्वालियर जेल में डाल दिया था। आगे है कार्यपत्रक दो में, क्या आप बता सकते हैं कि आपके गांव व शहर में कौन से धार्मिक स्थल हैं? तो ये आपको खुद करना है, आपके गांव या शहर में कौन से धार्मिक स्थल है लिखना है। आगे है सिख गुरुओं द्वारा लड़, लड़ी गई लड़ाइयाँ। तो यहाँ पर देखो मैंने लिखा हुआ चमकौर, बसोली, खिदराना का युद्ध, भंगानी की लड़ाई, आनंदपुर का युद्ध। तो ये आप भी अपनी बुक के अंदर बहुत सारे लड़ाई यदि वो लिख सकते हो। कार्यपत्रक तीन में है गुरु गोविंद सिंह ने सिख गुरु परंपरा को समाप्त कर पवित्र ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब को ही सिखों के लिए गुरु घोषित किया। सिख धर्म का इतिहास वीरता और बलिदानों का रहा। सिख धर्म के दस गुरुओं के नाम और कालक्रम की सूची बनाई है। तो प्यारे बच्चों, ये मैंने यहाँ पर आपकी जो बुक है उसमें पेज नंबर सोलह से ली है, तो आप भी वहाँ से ले सकते हो। जैसे पहला है श्री गुरु नानक देव जी चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी, दूसरे हैं श्री गुरु अंगद देव जी पंद्रह सौ उनतालीस से पंद्रह सौ बावन, तीसरे हैं श्री गुरु अमरदास जी पंद्रह बावन से पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी, श्री गुरु रामदास जी। तो इस तरीके से आप ये जो दस गुरु हैं इनकी समय सारणी को आप पेज नंबर सोलह से लिख सकते हैं और याद भी कर सकते हैं। आगे है कार्यपत्रक चार के अंदर, नीचे आसादी वार में लिखे श्लोक का अर्थ पूछने पर औरंगजेब को गुरु हर राय के बड़े बेटे राम राय ने क्या जवाब दिया। श्लोक पढ़ ध्यान से पढ़े और उत्तर दो। मिट्टी मुसलमान की पैर पर कुमियारी, घड़ पांडे इट्टा किया जल्दी करे पुकार। तो यहाँ इसका मैंने अर्थ लिखा हुआ है, मुसलमान की कब्र की मिट्टी कुम्हार के पैरों के नीचे कुचली जाए, जब गड़े बर्तन और ईंट पजावे में डाले जाने लगी तो वह डर कर चीखने लगी। आगे कार्यपत्रक पाँच में है, आओ जाने हमने कितना सीखा, सही उत्तर पर निशान लगाएं। तरन तारन नाम का नगर किसने बचाया था बसाया था? तो गुरु अर्जन देव जी ने बसाया था।
हरमिंदर साहिब गुरुद्वारा कहाँ स्थित है? तो अमृतसर में है। अकबर की मृत्यु कब हुई थी? सोलह सौ पाँच ईस्वी में हुई थी। आध्यात्मिक शिक्षा देने के लिए गुरु जी किसका उपयोग करते थे? तो हरमिंदर साहिब का उपयोग करते थे। आगे खालिस्तान भरो, तो खालसा पंथ की स्थापना गुरु गोविंद सिंह जी ने की थी। गुरु ग्रंथ साहिब में प्रभु का उल्लेख ईश्वर और अल्लाह आदि नामों से किया गया है। गुरु नानक ने लंगर व्यवस्था की स्थापना की थी। आदि ग्रंथ का संकलन गुरु अर्जुन देव जी ने किया था। तो ये था प्यारे बच्चों अध्याय दो। धन्यवाद।